Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel play with stock market. आज की इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। आज 21 अक्टूबर है और आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो तकरीबन 0.39% की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली और आज वीकली एक्सपायरी थी और आज काफ़ी वॉलेटाइल हमें देखने को मिला था मार्केट। और बैंक निफ्टी की बात करें तो आज बैंक निफ्टी काफ़ी वॉलेटाइल रहा था। और दोस्तों हमें yes bank under pressure performance करता हुआ नज़र आ रहा है और हाल ही में हमें एक ब्रेकआउट भी देखने को मिला है, तो उसके ऊपर भी मैं आपको बताना चाहूँगा। और, और दोस्तों जो ब्रेकआउट आया है उसके चलते अब मुझे लग रहा है कि यहाँ से एक अच्छा खासा रिवर्सल भी हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। और दोस्तों उसके पीछे अगर मैं रीजंस की बात करूँ तो अगर आप हमारे वीडियो डेली बेसिस पे देखते हैं तो yes bank के ऊपर जो भी खबरें आती है उसके बारे में हम आपको अपडेट करते हैं। और एक बार मैं फिर से आपको बता दूं कि दोस्तों yes bank अब जो उसकी लोन्स फंसी हुई थी, जो बेड लोन्स फंसी हुई थी, वो कहीं ना कहीं रिकवर करने में कामयाब होता हुआ नज़र आ रहा है। कुछ अच्छी खबरें भी है, कुछ बुरी भी खबरें हैं। ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ कि सभी अच्छी खबरें आ रही है, कुछ ऐसी भी खबरें हैं जिसके चलते हमें कहीं ना कहीं yes bank के ऊपर एक नेगेटिविटी भी कहीं ना कहीं देखने को मिल सकती है। लेकिन दोस्तों जिस तरह से मार्केट रिकवर कर रहा है, जिस तरह से बैंक निफ्टी रिकवरी कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं डेली हमें तेज़ी के साथ बैंक निफ्टी में क्लोजिंग देखने को मिल रही है कंटिन्यूसली। दोस्तों मार्केट के जो संकेत मिल रहे हैं वो कहीं ना कहीं हमें पॉजिटिव संकेत देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों देखा जाए तो yes bank के चार्ट के ऊपर कुछ ऐसे लेवल्स है जो उन लेवल्स के ऊपर निकलेगा तो हमें yes bank में फिर से एक तेज़ी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो कौन से लेवल है उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा और कल के लिए क्या लेवल और टारगेट आ सकते हैं उसके ऊपर भी हम दोस्तों डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर, कर सकते हैं। तो, तो हम सबसे पहले एनएसई की वेबसाइट के ऊपर जाते हैं और आज के कारोबार की डिटेल्स देख लेते हैं और उसके बाद हम चार्ट पर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने yes bank को सर्च करके रखा हुआ है। और आज के कारोबार की डिटेल्स की बात करें तो आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली, जैसा मैंने आपको बताया 0.39% की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो बारह रुपये नब्बे पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और आज हमें ओपनिंग देखने को मिली तेरह रुपये पे और हाई बनाया तेरह रुपये पंद्रह पैसे का और लो बनाया बारह रुपये पासठ पैसे का। तो आज हमें अच्छा खासा हाई बनाता हुआ yes bank देखने को मिला था और लो भी कहीं ना कहीं अच्छा ही बना है दोस्तों बारह रुपये पासठ पैसे का। और हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो फाइनली कहीं ना कहीं तेरह रुपये के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। और डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे जो डिलीवरी उठाई गई है वो तकरीबन थर्टी परसेंट के आसपास की हमें डिलीवरी देखने को मिल रही है, तीस परसेंट के आसपास की डिलीवरी देखने को मिल रही है। तो पहले के मुकाबले हमें डिलीवरेबल परसेंटेज थोड़े कम नज़र आ रहे हैं, ठीक है। अब हम चार्ट के ऊपर एक नज़र कर लेते हैं।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने yes bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं दोस्तों। और अगर हम ब्रेकआउट की बात करें तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है वन डे के टाइम फ्रेम पे। और ये जो ब्रेकआउट आया वो गैप अप ओपनिंग के साथ ब्रेकआउट आया था और फाइनली ये जो गैप बनाई थी वो भी फिल कर दी है दोस्तों। अब यहाँ से मुझे लग रहा है कि एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलेगा और यहाँ से ऊपर के लेवल पे जो रेजिस्टेंस लेवल आएगा वो आपको तेरह रुपये साठ पैसे का पहला रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिलेगा। और मुझे लग रहा है कि यहाँ पे आपको दिवाली तक सोलह रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ yes bank देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम पे दोस्तों ब्रेकआउट आया है और यहाँ पे आप देखोगे तो उससे पहले भी यहाँ पे जो ब्रेकआउट आया था तो उस टाइम पे भी एक अच्छा खासा हाइप बनाया था और यहाँ पे भी जो ब्रेकआउट आया है तो मुझे लग रहा है कि यहाँ से एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलेगा। अब दोस्तों मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चार्ट को ओपन कर लेता हूँ और कल के लिए क्या लेवल और टारगेट आ सकते हैं उसके ऊपर एक नज़र कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चार्ट को ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइन ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं। और आज के क्लोजिंग की बात करें तो आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो कहीं ना कहीं तेरह रुपये के आसपास हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। और अगर दोस्तों कल तेरह रुपये दस पैसे के ऊपर निकलेगा तो यहाँ पे आप intraday के लिए पोजीशन बना सकते हो और आपका जो पहला टारगेट आएगा वो तेरह रुपये चालीस पैसे का आपको ईजिली पहला टारगेट देखने को मिलेगा। और आप चाहे तो स्टॉप लॉस ले सकते हैं बारह रुपये अस्सी पैसे का। और यहाँ से अगर नीचे की ओर लौटेगा तो आपको जो सपोर्ट लेवल देखने को मिलेगा वो बारह रुपये पचास पैसे का दोस्तों सपोर्ट लेवल देखने को मिलेगा। यहाँ से नीचे की ओर ब्रेकआउट आता है। अगर मार्केट में गिरावट देखने को मिलती है, अगर निफ्टी बैंक निफ्टी में गिरावट आती है तो हमें कहीं ना कहीं yes bank के जो सपोर्ट है बारह रुपये अस्सी पैसे का वो भी ब्रेक करता हुआ देखने को मिल सकता है। तो आपको मार्केट का मोमेंटम देखना है, उसके साथ ही दोस्तों पोजीशन बनानी है। और अगर दोस्तों तेरह रुपये चालीस पैसे के ऊपर भी निकलेगा तो फिर आपको दूसरा टारगेट तेरह रुपये साठ पैसे तक का भी देखने को मिलेगा। और जो मैंने आपको ब्रेकआउट बताया था वो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे भी यहाँ पे आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और ये जो गैप की थी दोस्तों वो गैप भी आज फिल कर दी थी, ठीक है। तो यहाँ से मुझे अब एक अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल रहा है, ठीक है। मेरा ऐसा एनालिसिस, मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलेगा, कंटिन्यूसली तेज़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन आप अपना भी एनालिसिस कीजिए और उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक दोस्तों आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप ज़ीरोधा में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज़ीरोधा में भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.